जिस प्रक्रम द्वारा जीव अपनी संख्या में वृद्धि करते हैं उसे प्रजनन कहते हैं। प्रजनन जीवों का सर्वप्रमुख लक्षण है। इस पृथ्वी पर जीवजातियों की सततता प्रजनन के फलस्वरूप ही संभव हो पाई है। इस प्रकार प्रजनन वह प्रक्रम है जिसके द्वारा जीव अपनी ही जैसी अन्य उर्वर संतानों की उत्पत्ति करता है और इस प्रकार अपनी संख्या में वृद्धि कर अपनी जाति के अस्तित्व को बराबर बनाए रखकर उसे विलुप्त होने से बचाता है। जीवों के प्रजनन में भाग लेने वाले अंगों प्रजनन अंग तथा एक जीव के सभी प्रजनन अंगों को सम्मिलित रूप से प्रजनन तंत्र कहते हैं। चलिए जानते हैं रिप्रोडक्टिव सिस्टम In hindi के बारे में। मानव प्रजनन तंत्र। रिप्रोडक्टिव सिस्टम In hindi में मानव एकलिंगी यूनिसेक्सुअल प्राणी है, अर्थात नर और मादा लिंग अलग-अलग जीवों में पाए जाते हैं। जो जीव केवल शुक्राणु उत्पन्न करते हैं उसे नर कहते हैं। जिन जीवों से केवल अंडाणु की उत्पत्ति होती है उन्हें मादा कहते हैं। मानव में प्रजनन तंत्र अन्य जंतुओं की अपेक्षा बहुत अधिक विकसित और जटिल होता है। मानव में अपदे का निषेचन फर्टिलाइजेशन, फैलोपियन नलिका फैलोपियन ट्यूब तथा भ्रूणीय तथा एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट गर्भाशय यूटेरस में होता है। मानव जरायुज विविपेरस होते हैं, अर्थात ये सीधे शिशु को जन्म देते हैं। मानव में जनन अंग मादा में 12 से 13 वर्ष की उम्र में तथा नर में 15 से 18 वर्ष की उम्र में प्रायः क्रियाशील हो जाते हैं। प्रजनन अंग भी कुछ हार्मोन हार्मोन का स्राव सिक्रीशन करते हैं जो शरीर में अनेक प्रकार के परिवर्तन लाते हैं। ऐसे परिवर्तन मादा में प्रायः वक्ष तथा जनन अंगों पर बाल उगने तथा नर में दाढ़ी एवं मूछ आने से परिलक्षित होता है। मानव में नर तथा मादा प्रजनन अंग पूर्णतया अलग-अलग होते हैं।
नर प्रजनन तंत्र। जनन कोशिका उत्पादित करने वाले अंग एवं जनन कोशिकाओं को निषेचन के स्थान तक पहुंचाने वाले अंग संयुक्त रूप से नर प्रजनन तंत्र कहलाते हैं। प्रजनन तंत्र में मानव के नर प्रजनन तंत्र में निम्नलिखित लैंगिक अंग एवं उनसे संबद्ध अन्य रचनाएं पाई जाती हैं। एक डॉट वृषण एवं वृषण कोश। दो अधिवृषण। तीन शुक्रवाहिका। चार शुक्राशय। पाँच मूत्र मार्ग। छह शिश्न। सात पुरस्थ या प्रोस्टेट। वृषण एवं वृषण कोश। वृषण नर जनन ग्रंथियां है जो अंडाकार होती है। इनकी संख्या दो होती है। वृषण नर में पाया जाने वाला प्राथमिक जनन अंग है। वृषण त्वचा की बनी एक थैली जैसी रचना में स्थित रहते हैं जो शरीर के बाहर लटकती रहती है। इसे वृषण कोश स्क्रोटल साई कहते हैं। वृषण की कोशिकाओं द्वारा नर युग्मक अर्थात शुक्राणुओं का निर्माण होता है। शुक्राणु स्पर्म उत्पादन के लिए आवश्यक ताप शरीर के ताप से कम होता है। यही कारण है कि वृषण उदर गुहा के बाहर वृषण कोश में स्थित होते हैं। एक औसत स्खलन में लगभग एक चम्मच शुक्र स्राव होता है। इसमें शुक्राणुओं की संख्या 20 से 20 लाख तक होती है। शुक्राणु की लंबाई 5 माइक्रॉन होती है। यह तीन भाग में विभाजित रहता है, सिर, ग्रीवा और पुच्छ। शुक्राणु शरीर में 30 दिन तक जीवित रहते हैं, जबकि मैथुन के पश्चात स्त्रियों में केवल बहत्तर घंटे तक ये जीवित रहते हैं। वृषण में एक प्रकार का द्रव भरा रहता है, जिसे वृषण द्रव सेमिनल फ्लूइड कहते हैं। वृषण का प्रत्येक खंड शुक्रजन नलिकाओं सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स से भरा रहता है। ये नलिकाएं छल्लेदार होती है।
शुक्रजन नलिकाओं के बीच अंतराली कोशिकाओं इंटरस्टिशियल सेल्स के समूह पाए जाते हैं, जो नर जनन हार्मोन टेस्टोस्टेरोन टेस्टोस्टेरोन का स्राव करती है। यह हार्मोन गौण लैंगिक लक्षणों सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स के विकास और नियंत्रण में सहायक होता है। सभी शुक्रजन नलिकाएँ आपस में मिलकर शुक्र अपवाहिका वास एफरेंशिया बनाती है। शुक्र अपवाहिकाएँ मिलकर अंत में अधिवृषण वाहिनी एपिडिडाइमिस डक्ट बनाती है। वृषण में ही शुक्रजन नलिकाओं द्वारा शुक्राणु कोशिकाओं की उत्पत्ति होती है। वृषण से शुक्राणु कोशिकाएँ अधिवृषण एपिडिडिमिस में चली जाती हैं, जहां वे संचित रहती हैं। वृषण का प्रमुख कार्य शुक्राणुओं का निर्माण करना और नर हार्मोन टेस्टोस्टेरोन की उत्पत्ति करना है। अधिवृषण। अधिवृषण यह एक छह मीटर लंबी कुंडलित नलिका होती है, जो प्रत्येक वृषण के पीछे स्थित होती है। यह वृषण से अच्छी तरह जुड़ी रहती है। इसका एक छोर वृषण से जुड़ा रहता है तथा दूसरा छोर अधिवृषण से आगे बढ़कर शुक्रवाहिका वास डिफरेंस बनाता है। अधिवृषण शुक्राणुओं के प्रमुख संग्रह स्थान का कार्य करता है। इसके अतिरिक्त अधिवृषण में शुक्राणुओं का परिपक्वन मैचुरेशन भी होता है। शुक्राणु यही सक्रियता प्राप्त करते हैं। शुक्रवाहिका यह एक पतली नलिका होती है जिसकी भित्तियां मांसपेशियों की बनी होती है। अधिवृषण से शुक्राणु शुक्रवाहिका में पहुंचते हैं। शुक्रवाहिका अधिवृषण को शुक्राशय सेमिनल वेसिकल से जोड़ती है। ये शुक्राणुओं को आगे की ओर बढ़ाने का काम करती है। शुक्राशय यह एक जोड़ी पतली पेशीयुक्त भित्तियों वाली रचना होती है। ये पालियुक्त लोब्ड रचनाएं होती है। यह प्रोस्टेट ग्रंथियों प्रोस्टेट ग्लैंड्स के ऊपर स्थित रहता है।
दोनों ओर के शुक्राशय मिलकर स्खलनीय वाहिनी इजैक्यूलेटरी डक्ट का निर्माण करते हैं। शुक्राशय से एक प्रकार का चिपचिपा पदार्थ स्रावित होता है।